सत्संग से पांच कन्याएं प्राप्त होती हैं और एक पुत्र प्राप्त होता है सत्संग से पांच कन्याएं प्राप्त होती है क्या मति की रतिगति भूति भलाई यह सारी इस्तुरी लेंगे तो ससंकरोगे तो मति, बुद्दी, कीरती, आपकी कीरती बढ़ेगी, गती, शुब गती होगी, मति, कीरती, गती, भूती, विभूतियां, एश्वरिय मिलेगा और भलाई, अच्छाई, ये पांच चीज सत्संग से प्राप्त होगी, ये पुत्रियां हैं सत्संग के, मति, कीरती, गती, भूती, भलाई, जहां जही चतन, जहां जही पाई, सोजानव सत्संग प्रभाव, लोकहु वेद ना आनव। ये पांच कहीं भी दिखाई देती हैं, तो समझ लो, इसने सत्संग किया है, इसलिए इसको मिली, मति की, रतिगती, भूती, भलाई, पांच का न्याए हो गई, तो एक पुत्र भी मिलेगा, बिनु सत्संग विवेक न होई, रामकरपा बिन सुलब न सोई, तो पांच पुत्रियां, और एक पुत्र, जिस साधन से प्राप्त हो रहा है, उस साधन को छोड़कर किसी और साधन के पीछे हम क्यों चले हैं?